नमस्कार मित्रो केम्चो मैंने पहले एक वीडियो बनाया था DSL Connection के उपर मतलब हमारे जो कनेक्शन होता है जो DSL Connection हमारे इंटरनेट के लिए जो यूज होता है वह कैसे काम करता है तो हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यह जो VDSL Connection होता है जो DSL Connection का Advanced Version है तो यह जो VDSL Connection होता है वह कैसे काम करता है और उसकी स्पीड DSL Connection से जादा क्यू होती है मेरा नाम है कृतिक आप देख रहे टेक्निकल मोटा बाई हालो चालो करिए मित्रू यह जो DSL Connection होता था जीसे हम कहते थे डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन कनेक्शन मित्रू DSL Connection में होता यह था कि हमारे ISP और हमारे घर के बीच में जितनी दूरी जादा बढ़ती थी उत्रा ही हमारे इंट्रेट का जो कनेक्शन है वह स्लो हो जाता ऐसा इसली होता था क्योंकि DSL Connection जो हो फोन लाइन के थ्रू आता था तो फोन लाइन जो हो कॉपर की बनी होती थी तो उसमें जो है वह नॉइस बहुत सारी होती थी इसली जो बहुत हो जाते थे और इंट्रेट की स्पीड मिलती थी हमें बहुत कम मिलती थी तो इसका जो एडवांस वर्शन है वो है VDSL अभी VDSL का फिल फॉर्म है वेरी हाई बीट्रेट DSL कनेक्शन अभी जो VDSL है वो थोड़ा बहुत केबल इंटरेट जैसा काम करता है अभी केबल इंटरेट में क्या होता था मैंने इसके उपर भी एक बाकी जीतने भी हमारे आज़-बाईज़ में जीतने भी लोगे में ओ सब को औक्जल केबल के थरू विवे स्प्लीटर के-थरू हम सब को कंछी दे दे लेकिन वाशाल में जो ह्ग में वह हो सें तकशन यूज करते हैं यूकिन वह को ऐडले हम यूज करते i. ऐस तो के वह बहुत क्लीन और एकदम सेफ्टली हमारे यहां तक स्प्लीटर तक पहुंच जाते हैं तो स्प्लीटर के बाद से फिर हमारे युजवली वह फोन लाइन्स के थू हमारे घर तक इंट्रेट प्रोड हो जाता था क्योंकि phone lines का use होने से इसे VDSL connection बोलते है क्योंकि DSL में हम phone lines का use करते हैं इंटरेट के लिए और इसे very high bitrate इसलिए बोला गया क्योंकि हम splitter से ISP तक का connection होता है वो हम fiber optic के through use करते है तो VDSL में यह बात तो fix है कि हमें इंटरेट की जो speed हो बहुत ज्यादा मिलती है DSL connection के मुकाबले में तो अगर बात करें speed की तो हमें VDSL में 50-52 megabits per second के आसपस download की speed मिलती है और अगर बात करें upload की तो upload में 15-16 megabits per second के आसपस के speed मिलती है और इसमें जो frequency use होती है वो होती है 12 MHz तक की अभी VDSL की जो technology है उसका और एक advanced version आया है जिसे हम VDSL 2 भी कहते है तो VDSL 2 में फर्क यह है कि इसमें जो frequency use होती है वो होती है 30 MHz तक की frequency use होती है और इसमें download speed जो है वो vary करती है कि आपका घर कहां पर है और ISP से कितना दूर है हलांकि VDSL से ज्यादे ही हमें download and upload की speed मिलेगी VDSL 2 में अभी यह जो VDSL है उसको हम 4 परट में divide कर सकते हैं मतलब उसे classification या types हम कह सकते है तो first जो है वो है fiber to node अभी fiber to node का मतलब ही होता है कि हमारा जो splitter है जो मैंने बताया था आपको हमारे cable internet में जैसे हमारे splitter use करते थे हम जो coexil cable ISP से आता था फिर वो splitter के थुरू हम सभी दूसरे लोगों को भी internet प्रोवाइड करते थे मतलब एक से हम बहुत सारे लोग internet को use कर पाते थे fiber to node में क्या होता है यह जो splitter है वो हमारे आजू-बाजू में कहीं पे installed किया रहता है हमारे cable internet की जैसे ही अभी जो दूसरा है वो है fiber to cud अभी cud का मतलब ही होता है कि समझ लो हम एक building में रहते हैं तो building में समझ लो top floor पे या फिर ground floor पे अगर हम जो splitter है उसको install करते हैं मतलब हमारे जो fiber cable है वो हमारे ground floor या फिर top floor तक ही आएगा फिर वहां से हमारी जो phone line से उसके तरू हमारे घर तक internet आएगा तो यह एक part है VDSL का जिसे हम कहते है fiber to cud तीसरा है वो है fiber to building इसमें क्या होता है समझ लो हम एक society में रहते हैं जिसमें चार-पाज wings है मतलब building है वो सब के बीच में समझ लो एक ही splitter है मतलब ISP से जो fiber आते है वो एक splitter में लगता है फिर वो splitter से जो हमारे telephone line से वो चार-पाज building के यूजर के पास जाती है आता है fiber to building के अंदर अभी चौता जो है वो है fiber to home अभी इसका मतलब यह होता है कि जो fiber cable जो है वो directly हमारे घर पे आता है मतलब हमें phone lines के use करना नहीं पड़ता तो यह जो चार टाइप से वो हती है VDSL के टाइप और भी जरूर कीजिए और अगर आपको कोई भी सवाल है या फिर कोई भी सुझा मुझे देना चाहते तो नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राब करना तो बिल्कुली मत भूलिए क्योंकि कि मैं ऐसी टेक्नोलोजी को एक्स्प्रेंग करते रहता हूं फिलाल के लिए इतना ही आओ जो